ब्लैक कलर की मर्सिडीज में एक बेहद ही खूबसूरत लड़की गोल्डन कलर का लहंगा जिसमें चमकीले सितारे जड़े हुए थे, पहनकर पिछले सीट पर शांत बैठी हुई थी। सामने कार में लगे छोटे से शीशे में उसकी काली चमकीली आँखें, माथे पर लगी छोटी सी बिंदी, गुलाबी होंठ नज़र आ रहे थे। तभी अचानक से ड्राइवर ब्रेक लगा देता है, जिससे उस लड़की के बाल उसके पूरे चेहरे पर पसर आता है। वो अपनी बालों को झटक कर पीछे करती हुई कहती है, क्या हुआ? अचानक से ब्रेक क्यों मारी आपने? तभी ड्राइवर बोलता है, अमीषा मैम साहब, वो सामने बहुत भीड़ लगी हुई है। ड्राइवर इतना बोलकर भीड़ हटने का इंतज़ार करने लगता है। अमीषा सामने बाहर की ओर देखने लगी। उसका चेहरा वाकई दूध सा गोरा और चाँद सा चमकता धमकता दिखाई पड़ रहा था। उसी बीच एक आवाज़ सुनाई पड़ी, जो सड़क के किनारे एक बिल्डिंग के ऊपर से आ रही थी। अमीषा विंडो के बाहर सर निकालकर देखती है तो छत के ऊपर एक नौजवान लड़का रेलिंग पर खड़ा होकर चिल्ला रहा था। उसी बीच एक बाइक से एक लड़का आकर अमीषा के विंडो के पास रुककर उस लड़के की बात सुनने लगता है। प्रिया, मैंने खुद से भी ज़्यादा तुम्हें प्यार किया है, खुद के जरूरतों को भुलाकर तुम्हारी जरूरतें पूरी की, और अब तुम मुझे छोड़कर किसी और के साथ जा रही हो, तो अब मेरे इस ज़िंदगी का कोई मतलब नहीं। मैं आज इसी वक्त इस छत से कूदकर अपनी जान दे दूँगा, तब शायद तुम्हें मेरे प्यार पर यकीन हो। फोन पर इतना कहकर कूदने ही वाला था कि तभी वो बाइक वाला लड़का, जिसका नाम आदित्य था, वहाँ आकर बोलता है, क्यों भाई, मरने वरने का प्लान है क्या? आदित्य ऊपर बिल्डिंग पर खड़े लड़के की ओर देखते हुए बोला। वो लड़का आदित्य की ओर देखा और ज़ोर से चिल्लाकर बोला, हाँ, आज मैं खुद को खत्म कर लूँगा। उसके इतना कहते ही आदित्य ज़ोर से ताली और सिट्टी बजाते हुए बोलता है, अरे वाह, मेरे शेर एकदम सही जा रहे हो। शुभ काम में देरी कैसी? अरे तुम सब देख क्या रहे हो? वो बेचारा इतना हिम्मत का काम करने जा रहा है, खुद को मिटाने जा रहा है, खुदकुशी करने, वाह। इतना बोलकर ताली बजाते हुए सबसे बोलता है, अरे आप सब भी बजाइए। ऊपर खड़ा हुआ लड़का के समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर नीचे खड़ा आदमी इतना खुश क्यों है और उसे कूदने के लिए मोटिवेट क्यों कर रहा है। कार में बैठी अमीषा आदित्य को ही देख रही थी। वहाँ खड़े लोग में से एक आदमी आदित्य को समझाते हुए बोलता है, क्या भाई, पागल हो गए हो क्या? अगर उसने तुम्हारी बात को सीरियस ले लिया और सच में कूद गया तब क्या करोगे? आदित्य उस आदमी पर हँसते हुए बोला, हूँ, वैसे बात तो आपकी भी सही है, पर फिर भी होगा क्या, उसने भी मन बना लिया है कूदने का, तो मेरे कहने या न कहने से क्या फर्क पड़ता है। वैसे भी किसी में इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो खुद से खुद की जिंदगी मिटा सके। इतना बोलकर आदित्य वापस से ऊपर उस लड़के की तरफ देखकर चिल्लाया, अरे भाई क्या कर रहे हो? तुम्हें कूद कर जान देते हुए इतने सारे लोग देखने के लिए रुके हैं, जल्दी कूदो और हम सबको फ्री करो। वैसे ये अंकल बोल रहे हैं कि किसी में इतनी हिम्मत नहीं है जो अपनी अनमोल जिंदगी खुद से कोई मिटा सके, पर आज तुम वहां से कूद कर दिखा दो कि तुम कर सकते हो। आदित्य जैसे ही उस आदमी की तरफ इशारा करके बोलता है, वो आदमी अपना मुंह छिपाकर वहां से जाते हुए बोलता है, अरे बाप रे, ये तो मुझे भी मरवाएगा, यहां से भागने में ही भलाई है। वो लड़का अपनी आंखें बंद करता है और अपने मुट्ठी को कस कर बांधते हुए है अपना कदम आगे कूदने के लिए बढ़ाता ही है कि तभी आदित्य उसे रोकते हुए बोला, भाई भाई एक मिनट, एक डाउट था, मरने के बाद कैसा फील होता है मुझे बताना जरूर, ओके ब्रो, now jump. वह लड़का वापस से अपना कदम आगे बढ़ता है। तभी आदित्य वापस से उसे टोकते हुए बोला, सॉरी सॉरी, फिर से मैंने डिस्टर्ब कर दिया, पर यहां माहौल भी है और भीड़ भी, और जब भाई प्यार के नाम पर कूदने जा रहा है और इसके बाद लोगों के नज़र में प्यार को बेकार नज़र से न देखे, इसलिए मैं कुछ कहना चाहता हूं। आदित्य के इतना कहते ही सबकी नजरें ऊपर खड़े लड़के से हट के आदित्य के तरफ हो गईं। अमीषा कार में बैठी इन सब बातों को बड़े ही ध्यान से सुन रही थी। आदित्य अपनी बात करी रखते हुए बोला, मैं नहीं चाहता प्यार का नाम खराब हो, इसलिए मैं अपनी कहानी बताता हूं। जब मैं कॉलेज में था तो मेरी भी एक गर्लफ्रेंड थी जिसे मैं बहुत प्यार करता था, अपनी जान से भी ज्यादा। उसके लिए 24 फोर इंटू सेवन आवर अवेलेबल रहता था। यहां तक कि उस पर मैंने पानी की तरह पैसा बहाया और एक दिन ऐसा आया जब वो मुझे छोड़ के किसी और लड़के के साथ फुर्र हो गई। तुम्हारी तरह मैं भी बिल्कुल ऐसा ही बौखला गया था और मैंने भी मरने का फैसला कर लिया। और जिस दिन मैं खुद को मिटाने जा रहा था उसी दिन एक लड़की ने मुझे जिंदगी क्या है ये समझाई, और आज मैं बिल्कुल सही सलाम, जिंदा, आबाद, खुश, तंदुरुस्त तुम्हारे सामने खड़ा हूं। और तो और आज मेरी उस बेवफा गर्लफ्रेंड से भी अच्छी, सुंदर, सुशील, प्यारी, मुझे खुद से से भी ज्यादा प्यार करने वाली मेरी अब एक नई गर्लफ्रेंड है। इतना कहते हुए वो अपने चारों तरफ इधर उधर देखता है और सामने लगी कार में अमीषा की तरफ इशारा करते हुए बोलता है, हूं, वो देखो, वो है मेरी गर्लफ्रेंड।
आदित्य जैसे ही अमीषा की तरफ इशारा करता है, वो एकदम से चौंक गई और गुस्से से आदित्य की तरफ देखने लगी। आदित्य अपनी बात जारी रखते हुए बोलता है, दोस्त एक बात याद रखना, गुस्से में आकर जिंदगी खत्म कर लेना बहुत आसान है, पर इस जिंदगी को जीना बहुत मुश्किल। वैसे भी मर तो एक दिन सबको जाना ही है, तो फालतू में खुद ही क्यों मरना यार। जब मौत आएगी तब देखेंगे, और उस टाइम रो के नहीं हंस के मरेंगे। जिंदगी को भी तो पता चले कि इस बंदे ने क्या जिया मुझे। बस दोस्त इतना ही बोल पाऊंगा, अब मेरा गला सूख रहा है। और एक बात, तुम्हारे पास अभी बहुत लंबी जिंदगी पड़ी है, तो तुम्हें इसकी कदर नहीं। पर सोचो कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनके पास जिंदगी तो है, पर उसे जीने के लिए बस गिनती के कुछ ही दिन या महीने हैं, और वो उसी कुछ दिन और महीने में जिंदगी को अच्छे से जीना चाहते हैं। आदित्य की इस बात को सुनते ही अमीषा एकदम से भावुक सी हो गई। उसकी आंखें नम सी हो गईं। आदित्य इतना कहकर रुका और अपने कमर पर हाथ रखकर सांस छोड़ते हुए ऊपर देखकर बोला, मेरा तो हो गया भाई, अब तुम अपना देख लो, डायरेक्ट जंप करके नीचे आना है या सीढ़ियों से होते हुए चलता हुआ। इतना बोलकर आदित्य चुप हो गया। तभी एक आदमी आदित्य की तरफ पानी का बॉटल बढ़ाया और स्माइल करने लगा। उसे घूरते हुए आदित्य पूछा, ये किस लिए? वो आदमी हल्की मुस्कुराहट के साथ बोला, तुम बोलते हुए काफी अच्छा लग रहे हो, मन कर रहा है तुम्हें सुनता ही रहूं। तुम्हारा गला सूख गया है ना, ये लो पानी पी के फिर से शुरू हो जाओ। उस आदमी के इतना कहते ही आदित्य उसे घूर नाते हुए नजर से देखता है और हल्की आवाज में कहता है, तेरी तो। जिससे वो आदमी डर कर पानी का बॉटल वापस पीछे खींचकर सिर झुकाकर साइड में खड़ा हो जाता है और आदित्य वहां से अपनी बाइक की ओर चल देता है। जैसे ही वो बाइक के पास आकर उस पर बैठता है, अमीषा अपनी नजर दूसरी ओर कर लेती है। आदित्य उसकी ओर बिना देखे ही बाइक स्टार्ट करके वहां से आगे बढ़ जाता है। अगला एपिसोड बहुत जल्द ही आएगा, तब तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट एपिसोड जैसे ही आए आपको पता चल जाए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक सुनते रहिए ONE NIGHT BEFORE DIE, लेखक मिस्टर ऋषि के साथ।